Hello friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम पुरानी जीन्स से बहुत ही सुंदर से बूट्स बनाएंगे जो विंटर में बहुत काम आने वाले हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने न्यूज़पेपर पे बेस रेडी करना है, तो मैंने अपना पैर का मार्क लगा लिया है इस तरीके से। आप डायरेक्ट अपनी स्लीपर रख के भी निशान लगा सकते हो। तो ऊपर वाला ये एरिया है सिक्स इंच का, तो वन इंच ऐड करके मार्जिन के लिए मैंने टोटल सेवन इंच ले लिया है और यहाँ से यहाँ तक का एरिया है सिक्स इंच। तो सेवन इंच और सिक्स इंच का मैं एक बॉक्स बना लूँगी। मैंने बॉक्स कट कर लिया। ये मैं बेस कट कर रही हूँ जो पहले बेस बनाई थी, और सेवन इंच का ये जो एरिया है यहाँ पे सेंटर मार्क लगा लिया है और इसको बेस को ऐसे रख लेना है और जितना मैक्सिमम राउंड शेप बन सकता है उतना ड्रॉ कर लेना है। तो ये मैंने राउंड शेप लगा लिया और फैला कर लगा लूँगी। अब इसे कट कर लेना है। तो मैंने कट कर लिया। सेंटर से सेंटर मार्क मिलाते हुए ऐसे स्टिच कर लेना है। देखिए कुछ ऐसा शेप आ रहा है। एक बार पैर पे रख के मेज़र करके देख लीजिएगा। ये दो इंच का एरिया है और ये तीन इंच का एरिया है। एक बार मैं इंची टेप से नाप के दिखाती हूँ। ये दो इंच है और ये तीन इंच का एरिया है। तो इसको हम जो जीन्स का ये निचला वाला पार्ट है पैर वाला, यहाँ पे कट करना है। तो तीन इंच से दो इंच का मार्क निशान लगाया और कट कर लिया। दोनों पैटर्न ऐसे कट करना है दोनों शूज़ के लिए। अब मैं बेस पे डबल जीन्स का कपड़ा लेकर कट करूँगी। तो डबल पार्ट है देखिए इसका, और इसी तरीके से दोनों बेस कट कर लेने हैं। तो साथ ही साथ बनाते चलेंगे ताकि दोनों बेस रेडी हो जाएं, मतलब दोनों शूज़ रेडी हो जाएं। ऊपर वाला एरिया भी कट करूँगी, तो मैं इसको भी डबल लेयर में ही बना रही हूँ। देखिए डबल डबल लेयर है, आप सिंगल में बना सकते हो। मैं डबल ले रही हूँ ताकि थोड़ा सा हैवी हो जाए। इस तरीके से दो पार्ट ये हो जाएंगे, दो दो पार्ट इसमें अटैच, दो पार्ट इसमें अटैच होंगे और दो पार्ट इसमें। और इस तरीके से सपोर्ट के लिए पीछे से ये एड़ी वाला हिस्सा है। तो आपके पास पुरानी टॉवेल हो, फोम शीट हो या वुलन बेडशीट हो, कुछ भी हो, आप बीच में इसके इंसर्ट करना ताकि बेस थोड़ा हैवी हो जाए। इस तरह से ऊपर वाला जो पोर्शन है इस पर इस ऐसे मशीन चलानी है, साइड से पूरी मशीन चलानी है। जो ये खुला वाला पार्ट है इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके हम स्टिच लगा लेंगे। तो ये पहला मेथड है। दूसरे वाले में बताती हूँ। इसको इस तरीके से स्टिच कर लीजिएगा और इसको पलट के टॉप स्टिच लगाइएगा और फिर पूरा राउंड शेप में स्टिच लगाइएगा। तो चाहे आपका जो मन हो, पहला मेथड दोनों मेथड कर सकते हो, तो कोई भी कर लीजिए। अब मैं यहाँ पे सेंटर मार्क लगाऊंगी और इसका सेंटर मार्क, तो सेंटर मार्क से सेंटर मार्क को मिला के पिन से फिक्स कर लेंगे ताकि स्टिच करते समय हिले ना। और दोनों साइड से हमें ऐसे हाफ हाफ करके स्टिच लगा लेना है। मैंने स्टिच लगा लिया।
दूसरा, दोनों शूज़ मैंने ऐसे रेडी कर लिए। अब सपोर्ट के लिए क्या करना है, तो नीचे वाला जो पार्ट कट गया था, देखिए ये जो सिलाई वाला एरिया है, ये वाला, ये तीन इंच का एरिया है, तो ये सेंटर मार्क हो गया। अब इसका हम सेंटर मार्क निकालेंगे तो ऐसे मिलाते हुए यहाँ पे सेंटर मार्क का निशान लगाएंगे, सेंटर मार्क से सेंटर मार्क को मिला देंगे, पिन से फिक्स कर लेंगे और जहाँ तक ये जाएगा स्टिच होते हुए वहाँ पे स्टिच कर लेंगे। तो पिन से फिक्स कर लूँगी मैं इसको भी, दोनों साइड ऐसे ही फिक्स कर लेना है पिन से और स्टिच कर लेना है। तो मजबूती से सिलाई चलाइएगा और 18 नंबर की नीडल यूज़ करिएगा। जो भी थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा बढ़ा लग रहा है उसे कट करके ऐसे पलट लेना है। दोनों शूज़ मैं इसी प्रोसीजर में रेडी कर लूँगी। अब देखिए सुई धागे से जैसे छोटी-छोटी स्टिचेस करते हैं ना आप, या तो वैसे कर लेना तुरपाई जैसा, तो यहाँ पे ये फिक्स हो जाएगा और बहुत नीटली रेडी हो जाएगा। देखिए पूरी तरह से वॉशेबल है, बेस बहुत अच्छा है, फिटिंग बहुत अच्छी है शूज़ स्टाइल में, तो सर्दियों में फ्लोर में अब ठंडा नहीं लगेगा, ईज़िली बना सकते हो। देखिए पैर पटकने पे भी ये डैप डैप करने पे भी निकल नहीं रहा, इसका एड़ी वाला एरिया है। ये देखिए बहुत कंफर्टेबल है, बहुत अच्छे है, आप ज़रूर बनाइएगा। तो सेकेंड DIY है हमारा ये पॉकेट वाला एरिया, तो इसको वेस्ट नहीं करना है, इसका भी हम कुछ अच्छा सा DIY करेंगे। तो इसको कट कैसे करना है, फ्रंट वाली पार्ट जो है और बैक वाली जीन्स का पॉकेट एक साथ रेडी करना है। देखिए एक फ्रंट पॉकेट है और एक बैक साइड की पॉकेट है। बेल्ट वाला एरिया मोटा मोटा ये हमें निकाल देना है। तो इसका कोई मेजरमेंट नहीं है, आपकी जीन्स की जो भी ऊपर वाला हिस्सा होगा ऐसे कट कर लीजिएगा। तो बेसिकली हमें दो रेक्टेंगल पीसेस कट करने हैं बिल्कुल बराबर से। तो जीन्स का एक पार्ट थोड़ा छोटा निकल रहा है तो मैं वहाँ पे जॉइंट लगाऊंगी। जीन्स की खासियत ये है कि आप जॉइंट लगाओ तो दिखता नहीं है, सब डिज़ाइन में आता है। तो दो रेक्टेंगल पीस जिप अटैच कर लिया, रनर इंसर्ट कर लिया। अब क्या करना है हमें, अब हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। तो 29 इंच की मैंने बेल्ट ली है, बेल्ट रेडीमेड है। आप जिप लगाने से पहले भी बेल्ट लगा सकते हो, उसके बाद जिप अटैच कर सकते हो, मैंने बाद में लगाया है। तो मैंने डेढ़ इंच का यहाँ पे मार्जिन लिया है। दूसरे पार्ट में पॉकेट पड़ रही है तो वहाँ भी डेढ़ इंच का मार्क लगा लूँगी। बेल्ट लगाने के लिए बस डिस्टेंस इक्वल होना चाहिए, बाकी कोई इसमें कोई मेथड नहीं है। या तो आप जिप का पूरा जिप वाले एरिया का सेंटर मार्क निकाल लीजिए, जैसे ये सेंटर मार्क निकल रहा है, बस यहाँ पे हमें बेल्ट लगा लेनी है। तो दोनों साइड बेल्ट लगा के दिखाती हूँ। ये एक पॉकेट छोटी सी है शो पीस के लिए, वो भी मैं इस पर अटैच कर लेती हूँ ताकि बैग हमारा और देखने में अच्छा हो जाए।
अब यहाँ से दो इंच का स्क्वायर पीस कट किया, दोनों पार्ट एक साथ है और इस तरह से स्क्वायर पीस पे निशान लगा के कट कर लेना है। अब मैंने तीन साइड से ये स्टिचेस कर लेनी है। मैंने स्टिचिंग कर ली यहाँ पे। अब जो ये खुला वाला पार्ट है इसको ऐसे करके यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो सिलाई लगा लूँगी मैं। सिलाई लगा के पलट लिया है और इसमें कुछ सामान रख लिया ताकि इसका प्रॉपर शेप समझ में आ जाए आपको। इस तरह से हमारा ये बिग साइज़ का शॉपिंग बैग कह लीजिए, टोट बैग कह लीजिए, बिल्कुल रेडी हो गया है। तो पॉकेट वाला हिस्सा भी वेस्ट नहीं हुआ, हमारा यूज़ हो गया अच्छे से। बहुत अच्छा बेस रेडी हुआ है, बॉटम अच्छा है। देखिए बहुत प्यारा बैग है, वॉशेबल है, यूज़ हो गया। पुरानी जीन्स का पूरा पूरा कुछ भी वेस्ट नहीं हुआ, सिर्फ बेल्ट वाला मोटा हिस्सा वेस्ट गया है, बाकी इसमें टोटल कुछ भी वेस्ट नहीं है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Bye, thanks for watching.